हम भी भूमिहार हैं, हम चमार थोड़े हैं।
कि जिनको ये चमार कह रहा है, उन चमारों ने ना केवल कुछ ही घंटों के अंदर इसकी औकात याद दिला दी। ये मुन्ना जो भूमिहार है, इसको माफ़ी मांगनी पड़ी।
मेरी ऐसी कोई भावना नहीं थी, दुख पहुँचा है तो मैं इसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ, माफी चाहता हूँ।
लेकिन यह है कि तुमने माफ़ी मांगी पर हमने माफ़ थोड़ी किया है। रही बात कि भाई मेरी भावना हाथ करने का कोई इरादा नहीं था। अरे जब ये लोग जनता के बीच में जाएं और जनता भी चप्पल उठाकर, गोबर उठाकर और और गंदगी उठाकर इनके मुंह पे फेंक के मार दो और बाद में कहते हैं कि हमने गंदगी फेंकी थी लेकिन हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं था, तब ये नेता लोग क्या करेंगे? तब तो इनके पास कोई जवाब भी नहीं होगा। ये जो चमार शब्द है ना, ये इतना खतरनाक है कि लोग इससे घबराते हैं, डरते हैं। जब उन्हें अपनी कुंठा निकालनी होती है या अपनी कमजोरी दिखानी होती है तो वो इस शब्द का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अभी कुछ दिन पहले जो आंखों से दृष्टिहीन हैं राम भद्राचार्य, जो हिंदुओं के ठेकेदार हैं, वो भी कह रहे हैं कि जो राम को नहीं भजता वो चारों वर्ण चमार होता है। तो चमार जो शब्द है इस देश का जागरूक नागरिक है। इस देश में जो बहुजन महापुरुष हैं उनकी विचारधारा को आगे बढ़ाने वाला जो वर्ग है वो चमार वर्ग है। इसलिए चमार जाति से नफरत करना इनका बनता है, क्योंकि चमारों ने ही इस देश के अंदर, इस दुनिया के अंदर चमार, अगर चमार की बात करें तो चमार, मैं चमार नहीं हूँ ये कहना शर्म की बात है और मैं चमार हूँ ये कहना गर्व की बात है। क्योंकि इस दुनिया में सबसे पहला वैज्ञानिक चमार रहा है जिनने चमड़ा छीला, चमड़े से चप्पल बनाया और लोगों को आरामदायक पैर में पहनने के लिए ईजाद किया। और रही बात इस देश में चमारों से नफरत करने की, घृणा करने की, तो ये जो भूमिहार की जो बात कर रहा है कि मैं भूमिहार हूँ चमार नहीं, तो भूमिहार ने आज तक कुछ करके दिखाया हो तो बताओ। चमार ने धरती की छाती फाड़कर खेती उगाई, चमार ने इस देश के अंदर आविष्कार करके दिए, चमार ने इस देश के अंदर जितने महापुरुष दबे हुए तो उनको उखाड़ करके दुनिया के सामने लाया, चमार ने इस देश के अंदर बौद्ध सभ्यता को बचाया, चमार ने इस देश के अंदर सम्राट अशोक की सभ्यता को बचाया। इस देश के अंदर जितने भी आज तक दबे हुए सत्य थे उनको उखाड़ना, उनको दुनिया के सामने उजागर करना, लोगों के सामने तथ्य के आधार पर रखना, ये सारा काम चमार ही तो कर रहे हैं। चमारों से ये इनकी घृणा नहीं है, चमारों से ये इनकी जलन है, ये इनका डर है, दहशत है जो समय समय पर दिखाई देती रहती है। और ऐसे बयानों से पता चलता है कि चमारों से ये कितनी नफरत करते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि जो जाति को सबसे ज़्यादा इन्होंने नीचे रखा, दबाया गया, या उसको इन्होंने बहिष्कार कर दिया, एक बहिष्कृत जाति जिसको तुमने उठने नहीं दिया, उसने फिर भी हर बार कोशिश करी और कोशिश करते करते आज वो इतनी ऊंचाई पर है कि आज तुम्हें अपनी खींच मिटाने के लिए उसका नाम लेना पड़ता है।
हमारे देश में चमार मुख्यमंत्री रहे हैं, एसपी हैं, डीएम हैं, कलेक्टर हैं, विधायक हैं, सांसद हैं, मंत्री हैं, उसके बावजूद ये जो इस शब्द को लेकर घृणा क्यों पाले हुए हैं ये नेता आजकल या आम आदमी?
ये जो नेताओं में जो घृणा है वही घृणा जनता में या आम आदमी में चली जाती है, क्योंकि वो वहाँ से बोलते हैं तो आम आदमी उसको सुनकर एक्सेप्ट करता है और उस पर उसे फॉलो करता है। और रही बात ये जो नेता हैं मुन्ना भूमिहार, इस जैसे दो टक्के के नेताओं को मैं इन्हें इन्हें दो टक्के का नेता कहती हूँ, क्योंकि ये ऐसे नेता हैं जो रात को बार बालाओं को मंगाते हैं, नाच गाना कराते हैं, रंगरलियाँ मनाते हैं, दूसरे की बेटियों को पैसों के दम पर अपने स्टेज पर नचवाते हैं और ऐसे लोग बताएँगे चमारों को कि वो क्या है। अरे तुम जैसे घटिया लोगों की तरह चमार हरकत नहीं करता है, चमार अपने पैसे को इस तरह से लड़कियाँ नचाने पर खर्च नहीं करता है, चमार अपने पैसे को इस देश को उठाने के लिए, इस समाज का उत्थान कराने के लिए करता है। और जिनकी तुम बात कर रहे हो उनसे नफरत तुम्हारी एक बार दिखाई भी जा चुकी है। तुमने कृष्णन अय्यर को अपने ही भाई की जो मौत पर भीड़ आई हुई थी उसको भड़का करके तुमने एक डीएम की हत्या करवा दी थी पीट पीट करके। तो ऐसे घटिया लोग बताएँगे कि चमार क्या चीज़ है, या चमार को ये गाली के रूप में इस्तेमाल करेंगे? अरे चमार ना होना शर्म की बात है, नीचता की बात है, चमार होना गर्व की बात है।
जैसे चमड़ा में से मांस रे से रक्त, ये तो जो चमार शब्द जो बना है, जो जिस जिन तत्वों से एक आदमी बना है उसी से तो चमार बना है, तो इसमें ऐसा क्यों ये गाली के तौर पे क्यों यूज़ करते हैं इस शब्द को?
इसको जो है ना, क्योंकि रविदास जी ने इसकी परिभाषा दी और रवि इस, इस शब्द से लोगों को नीचा दिखाने की कोशिश की गई, तो रविदास जी ने इसकी नई परिभाषा गढ़ी और उन्होंने कहा कि चमार अगर बात करते हो तो चमार से पूरी दुनिया चमार चमार है, क्योंकि चा से चमड़ा, माँ से मज्जा और रा से रक्त, और जिस भी व्यक्ति में ये तीनों चीज़ें हैं और इन तीनों चीज़ों के बिना व्यक्ति नहीं है, तो इन तीनों चीज़ों से बना हुआ व्यक्ति ही चमार है। तो अगर आप रविदास जी की जो संज्ञा है उसके आधार पर भी देखते हैं तो ये लोग घटिया बयान दे रहे हैं, इसके आधार पर भी इनका बयान ठीक नहीं है। अगर तुम चमार नहीं हो तो जाओ ना, तुम अपने शरीर का सारा रक्त निकाल दो, मज्जा निकाल दो। अगर शरीर से जो खाल है, मांस है, ये निकल गया तो क्या बचेगा? स्केलेटन, हड्डियां कौन देखेगा तुम्हें? मक्खियां भिनभिनाएंगी और तुम जा करके कहीं पर तुम्हें जानवर चाट रहे होंगे। और अगर तुम्हारे शरीर में खून नहीं है, एनीमिया हो गया, कमी होगी, तो तुम्हें डॉक्टर के हॉस्पिटल में जमा होना पड़ेगा, वहाँ भर्ती होना पड़ेगा। तो ये जो बयानबाजी है ये जाति से नफरत की है, ना कि किसी साइंटिफिक टेम्परामेंट पर है, ना ही किसी भाईचारे को बढ़ाने के लिए। और ऐसे लोगों को लालू यादव ने टिकट दे करके उन्होंने भी ये बात का आ, लोगों को विरोध के लिए तैयार कर लिया। तो ऐसी घटिया बयानबाजी नहीं करनी चाहिए जिनको कल को नेता को जमीन पर जाना पड़े, अपने वोटर के जनता के बीच में जाना पड़े। कल जनता अगर यही चीज़ अपनाने लगी तो इनका क्या हाल होगा?
चमारों का लोहा अंग्रेज भी मानते थे। विश्व विश्व युद्ध के दौरान चमार रेजिमेंट बनाई गई। इसके अलावा अगर धर्म की बात की जाए तो खुद रविदास जी चमार जाति से आते थे, उनका पूरा धार्मिक जीवन पूरी दुनिया में फेमस रहा है। चमार तो ऊंचे ओहदे पर रहे हैं, बहुत मजबूत कौम रही है। तो ये जो जातिवादी लोग हैं हमारे देश में, क्यों इसको मतलब नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं देश में?
वो इसलिए दिखाने की कोशिश करते हैं क्योंकि उन्हें हमेशा से चमार अपने से ऊंचा दिखाई देता है। देखिए, नीचा दिखाने की कोई किसी को क्यों कोशिश करेगा? क्योंकि वो उससे नीचा होगा, उस सोच में, अच्छाई में, उसकी जो क्वालिटीज़ हैं उनमें वो नीचा होगा, तभी तो किसी कोई किसी को क्यों खींचेगा, क्योंकि वो उससे ऊपर है। तो चमार इन घटिया लोगों से ऊपर है, इसलिए उनको खींचने की कोशिश की जाती है। और मैं इस देश के, इस दुनिया के समस्त चमारों को सर झुकाकर नतमस्तक और नमन करती हूँ कि उन्होंने इस दुनिया में, इस देश में मानव सभ्यता को बचा कर रखा। और ऐसे घटिया लोगों को समय समय पर जो जवाब दिया जाता है, जो इनकी मुँह तोड़ जो इनकी जो क्लास लगाई जाती है विचारों से, ये घटियापन करते हैं अपनी ओछी मानसिकता तक, लेकिन चमार इनको कभी इस तरह घटिया जवाब नहीं देता। चमार इनको हमेशा सम्मानजनक जवाब देता है और इनके मुँह पर हमेशा से वो सम्मान के साथ जूता मारता है और वो जूता कल इनको पड़ चुका है। सुबह बयान देकर के आदमी वीडियो डालता है और शाम को ही उस व्यक्ति को माफ़ी मांगनी पड़ती है हाथ जोड़ करके। तो क्या है, चमार इनसे हमेशा ऊंचा है, तुम्हें काउंटर करता है, तुम्हारी गलतियों को देखता है और तुम्हें इंसान बनाने के लिए रात दिन प्रयास भी कर रहा है। तो तुम्हें यही चमार एक दिन इंसान बनाएगा, यही चमार तुम्हें एक दिन अच्छा ही सिखाएगा, यही चमार जिसको तुम छोटा मानते हो, यही चमार तुम्हें और तुम्हारे जो अंदर भरी हुई गंदगी है इसको सफाई करेगा। इससे साफ जाहिर होता है कि लालू यादव भले ही obc का नेता हो सकते हैं, लेकिन एससी के प्रति उनके मन में भी घृणा है। उन्होंने भी एससी के प्रति ये, ये नफरत जाहिर करी है और वहाँ के एससी लोगों को ये बात वोट देते टाइम पे ध्यान रखनी चाहिए कि कौन उनका अपना है और कौन उनके दुश्मन है जो obc की खोल पहन करके उनके खिलाफ काम करता है।
लोग जो है चुनाव में दलितों के खाना खाने जाते हैं, लेकिन ये मुन्ना शुक्ला खुद चमारों को गाली दे रहे हैं, चमार जाति से पुकार रहे हैं, क्या इनको वोट मिलेंगे चुनाव में, क्या लगता है?
यही शुक्ला जाकर के अभी जब अगर पार्टी इसको कहेगी कि माफीनामे के तौर पर तुम जाओ चमारो घर जाओ और उनकी थाली में खाना खा कर आओ, तो इस, इस मुन्ना शुक्ला को जाकर खाना खाना पड़ेगा, इसकी मजबूरी हो जाएगी। वहां जाकर खाना खाना एक ढोंग है, पाखंड है, दिखावा है और वो मजबूरी है कि उस जनता से वोट लेना है। लेकिन अब इस बार आपने देखा कि इस बार चुनाव में कोई भी नेता दलितों के घर न पैर धोने का नाटक कर रहा है, न उनके घर खाना खाने का नाटक कर रहा है, न उनकी थाली में कोई निवाला रखने का काम कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि ये जो ढोंग था इनका, ये तो झूठा नाटक था, ये हम जैसे आप जैसे बहुत सारे लोग जो, जो देश के अंदर जागरूक कर रहे हैं, उन लोगों ने बता दिया कि सिर्फ नाटक है, तुम्हारे घर में खाना खाने से तुम्हारा तो कोई भला नहीं हुआ, या तुम्हारे तो जीवन में कोई परिवर्तन नहीं आया, तुम्हारे बच्चों की शिक्षा पर तो कोई फर्क नहीं पड़ा, तुम्हारे स्वास्थ्य पर तो कोई फर्क नहीं पड़ा, तुम्हारी प्रोग्रेस तो नहीं हुई, तुम्हारा विकास नहीं हुआ, तो इनके खाना, नेताओं के खाना खाने से दलितों का क्या उद्धार हुआ? इससे तो कोई उद्धार नहीं होता ना। तो ऐसी जो ढोंग पाखंड था इस बार चुनाव में नहीं देखने को मिल रहा। यही कारण है कि लोग अब जागरूक हो रहे हैं, यही कारण है कि अब ये जाएंगे तो इनको खाना तो छोड़िए, इनको जूते पड़ेंगे।
लोग काफी विरोध कर रहे हैं पूरे पूरे उत्तर प्रदेश में और बिहार में।
होगा, इसका विरोध होना चाहिए और कड़ी निंदा होनी चाहिए। विरोध ही नहीं, अगर ये जनता के बीच में जाए तो चमार इसको अकल सिखाएं, चमार इसको गोबर फेंके, जूता फेंके और उसको बताएं और बाद में कह दे जैसे इसने आज माफी मांग ली तुम भी हाथ जोड़ के कह देना जी माफ करना, हमारे भावना हाथ करने का कोई इरादा नहीं था।